दोस्तों, आज से हम लोग शुरू करने जा रहे हैं एक Indian English writer R K Narayan की एक बहुत ही कमाल की नोवेल Bachelor of Arts. दोस्तों, ये जो नोवेल है R. K. Narayan की ट्रायोलॉजी थी। सबसे पहले स्वामी एंड फ्रेंड्स को लिखा था, फिर Bachelor of Arts, फिर उसके बाद में the English teacher. Swami and friends को मैं डिस्कस कर चुका हूँ, इंग्लिश टीचर को भी कर चुका हूँ, लेकिन ये जो है इसको मैं पार्ट्स में डिस्कस करूँगा। उम्मीद करता हूँ ये नोवेल आपको बड़ी पसंद आएगी। R. K. Narayan का राइटिंग स्टाइल तो हम सब जानते हैं, उसी टाइप की लिखी हुई है और मैं कहीं से भी ये फील नहीं होने दूंगा कि ये इतनी पुरानी स्टोरी है। ऐसे लगेगा जैसे साल दो साल पहले इसको लिखा गया है। तो बहुत ही मज़ा आने वाला है स्टोरी में। शुरू करते हैं। चंद्रन जल्दी जल्दी यूनियन की सीढ़ियाँ चढ़ रहा था कि यूनियन के सेक्रेटरी नटसन ने उसे पकड़ लिया। अरे भाई किधर किधर, मैं तुझे ही ढूंढ रहा था। तुझे याद है कुछ टाइम पहले तूने मुझसे कोई वादा किया था? नहीं तो? अरे भाई तूने कहा था ना कि कभी किसी अच्छे भाषण देने वाले की ज़रूरत हो तो तू बैठा है। तो भाई आज तेरी सख्त ज़रूरत है, भाषण कॉम्पिटिशन होने वाला है और मुझे कोई मिल नहीं रहा है। देख, इज्जत का सवाल है, मना मत करना। आज की डिबेट का टॉपिक है कि अगर दुनिया में कत्ल किए जाएं तो इतिहासकारों यानी हिस्टोरियंस का कत्ल सबसे पहले किया जाना चाहिए। इस पर तुझे बोलना है। शाम को पाँच बजे तैयार रही हो। कहकर वो जाने लगा। तभी चंद्रन ने उसका हाथ पकड़ लिया और बोला, मेरे भाई, भाई मैं हिस्ट्री का स्टूडेंट हूँ, क्यों मेरी वाट लगा रहा है? ये क्या सब्जेक्ट चुना है डिबेट का तूने? भाई मेरा प्रोफेसर मुझे कच्चा चबा जाएगा। अरे तू उसकी चिंता मत करना, मैं उसे बुलवाऊंगा ही नहीं। अरे इससे अच्छा तो तू सब्जेक्ट ही चेंज कर लेना भाई, ये नहीं हो सकता भाई, प्लीज़। नहीं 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 नहीं, हाथ छोड़ मेरा, शाम को पाँच बजे आ जाइए। तो भाई एक काम कर, मुझे हिस्टोरियंस के सपोर्ट में रख दे। सुन, वो चला गया और बेचारा चंद्रन यहाँ पर फंस गया। वो घर पहुंचा और रात को नींदों में उसे सपना आया कि उसका हिस्ट्री का प्रोफेसर उसके पीछे कुल्हाड़ी लेकर भाग रहा है। सुबह उठते ही सबसे पहले वो स्पीच तैयार करने लगा अपनी कि हिस्टोरियन का खून सबसे पहले किया जाना चाहिए, फिर किसका किया जाना चाहिए, साइंटिस्ट का, फिर कारपेंटर्स का। हैं, अगर खातियों को मार दिया जाएगा तो चाकू का हैंडल कौन बनाएगा? ऐसी ही बचकानी बातें वो सोचने लगा। आखिर उसने तय कर ही लिया सोचते सोचते कि उसे बोलना क्या है। साढ़े चार बजे वो अपने कमरे से बाहर निकला। हॉल में स्पीड से दो तीन चक्कर लगाए, बाथरूम का दरवाज़ा धक्का देकर खोल दिया, मुंह धोया पानी छिड़क कर और वापस कमरे में घुस गया। बाल बनाए, चॉकलेटी रंग का कोट पहना और निकल गया। वहाँ सेक्रेटरी नटसन पसीने में तरबतर लोगों का इंतजार कर रहा था। चंद्रन को देखते उसने अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ाया, आजा भाई आजा, और हॉल के मंच पर लगी हुई कुशन चढ़ी कुर्सियों के पास में से ले जाकर एक कुर्सी पर उसे बैठा दिया। स्पेशल लोगों के लिए जो लगी थी, स्पेशल लोगों के बीच में। चंद्रन ने अपनी जेब से रुमाल निकाला, चेहरा पहुंचते हुए चारों तरफ नजर डाली। हॉल में करीब एक हज़ार लोगों के बैठने की जगह थी, लेकिन बैठने वाले कम ही थे। पचास लड़के करीब छोटी क्लासेस के थे क्योंकि वो नए थे, बीस लड़के करीब फाइनल ईयर के थे, यही कोई सत्तर अस्सी जने थे। लेकिन सेक्रेटरी नटसन ने उसके कंधे पर झुककर कहा, काफ़ी लोग हैं। हाँ बेचारे ने क्या गलत बोला था। इस टाइप की डिबेट्स में इतने लोग आ जाएं वही काफ़ी हैं, बहुत ज़्यादा लोग होते हैं ऐसे भी। तभी बाहर घर घर करती हुई एक गाड़ी आकर रुकी, प्रोफेसर ब्राउन की। उनके आते ही बहस शुरू हुई। उनके आने का इंतज़ार किया जा रहा था। तालियों की आवाज़ गड़गड़ाने लगी। चंद्रन आया, मेज पर रखे पेपर की तरफ नज़रें डाली और बोलने लगा, दुनिया में हिस्टोरियंस का कत्ल सबसे पहले किया जाना चाहिए। मैं खुद एक हिस्ट्री का स्टूडेंट हूँ, इस बात की अहमियत समझता हूँ कि क्यों किया जाना चाहिए। इसके बाद वो चटपटी बातें करने लगा, बोलने लगा, तालियां बजने लगी। ऐसा कुछ भी नहीं बोला उसने जिससे किसी को हर्ट हो जाए। बीस मिनट तक वो बोलता रहा और उसकी नज़र गई प्रोफेसर ब्राउन पर। प्रोफेसर ब्राउन को देखकर उसके दिमाग में बस एक ही बात आई कि ये आदमी यहाँ पर बस दिखावे के लिए बैठा है। असल में अभी इसका दिमाग टेनिस कोर्ट में ताश खेलने में मेज पर लगा हुआ है। दिखावा करता है ये आदमी। ये सारे यूरोपियंस ऐसे ही होते हैं। इनकी क्लब्स में Indians are not allowed. Free की तनख्वाह लेते हैं क्लब्स में उड़ाने के लिए। अगर कभी सत्ता मेरे हाथ में आई ना, सबसे पहले इन लोगों को क्लब बंद करवाऊंगा, ऐसा सोचने लगा। इसके बाद वोटिंग हुई। चंद्रन को भाषण में सबसे बेस्ट माना गया। सेक्रेटरी उठा, कूदकर माइक के पास जाकर बोला, धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद। लेकिन धन्यवाद सुनने के लिए कोई वहां पर होना तो चाहिए ना। हॉल खाली हो चुका था, शांति छा चुकी थी, लाइटें बंद होने लगी और सेक्रेटरी नटसन का तो काम हो गया। लेकिन अब तक उसने चंद्रन की तारीफ नहीं की थी। अपना ही रोना रोने लगा कि यार पता नहीं कैसे मैं सेक्रेटरी बन गया, पढ़ाई के लिए तो टाइम ही नहीं मिलता। अब देख अगस्त आ गया, पॉलिटिकल फिलोसफी की किताबें भी नहीं खोली अभी तक। चंद्रन के लिए ये सब कोई नई बात नहीं थी। इसको अगर सब कुछ दे भी दिया जाए ना तब भी ये रोता रहेगा। चंद्रन ये बात जानता था, लेकिन वो अभी फिलहाल अपने भाषण की तारीफ सुनना चाहता था। तो वो बोला, तुझे किसी ने इनवाइट तो किया नहीं था कि गुरुजी आओ सेक्रेटरी बनो, तू ही इलेक्शन के टाइम पर वोटों की भीख मांग रहा था। और भाई इलेक्शंस के टाइम पर तूने ना वोट्स खरीदे भी हैं और चुराए भी हैं, तुझे क्या लगता है किसी को पता नहीं है? मुझे सब पता है भाई। तू अभी ये बता ना अभी क्या करूँ, रिजाइन कर दे, सिंपल। देखा ना तूने कि तुझे सेक्रेटरी के रूप में देखकर किसी को कोई इंटरेस्ट नहीं था। ओ भाई ओ, तुझे पता है मैंने हर एक वोट को पाने के लिए कितना खिलाया लोगों को, बाप से मांग मांग कर बातें कर रहा है यार, सत्तर रुपये खर्चा हुआ है मेरा। ऐसे ही बातों बातों में प्रोफेसर ब्राउन की बात निकली। सेक्रेटरी बोला, कुछ भी बोले यार, प्रोफेसर ब्राउन एक अच्छा प्रिंसिपल है, मजाक किया है, अच्छा ह्यूमर है, सेंस ऑफ ह्यूमर। तो चंद्रन बोला, टिंडे अच्छा प्रिंसिपल है, मक्कार है एक नंबर का, पाखंडी है, हज़ार रुपये महीना कमाता है क्लब में उड़ाने के लिए। बातें करते करते दोनों मार्केट रोड पार कर चुके थे, फव्वारे के पास पहुंचे। फिर दोनों को लगा हम फालतू की बातों पर बहस कर रहे हैं, एनर्जी वेस्ट कर रहे हैं। फिर आगे जाके कबीर स्ट्रीट पर पहुंचे। आखिर चंद्रन ने पूछा, अच्छा सेक्रेटरी ये तो बताओ कि तुमको मेरी स्पीच कैसी लगी। फिर सेक्रेटरी ने तारीफों के पुल बांधना शुरू कर दिए। और कबीर स्ट्रीट पहुंचने के बाद में चंद्रन ने पूछा, यहाँ रहते हो तुम? हाँ।
मतलब फैमिली के साथ में? नहीं, पीजी। फैमिली तो गांव में है। किराया कितना है? तीन रुपये। छोटा सा कमरा है। और खाना होटल से खाता हूँ। कुल मिलाकर पंद्रह रुपये भेजते हैं, एडजस्ट करना ही पड़ता है। क्या करूँ, इलेक्शन के टाइम पे इतना खर्चा हो गया कि बाप ने पैसे भेजना ही बंद कर दिए। आओ तुम भी कभी मेरे कमरे पर आओ। ज़रूर आऊँगा, कहकर गुड नाइट बोलकर वो जाने लगा, क्योंकि सेक्रेटरी का कमरा बहुत ही गंदा था। अभी सेक्रेटरी कबीर स्ट्रीट को थोड़ा पार करने ही लगा था, आगे बढ़ा ही था कि चंद्रन ने पीछे से आवाज़ देकर पुकारा, सुनो। सेक्रेटरी वापस आया, हाँ बोलो। यार मैंने वो जो रिज़ाइन की बात कही थी ना, वो मजाक में बोली थी, सीरियसली मत लेना। है? <laughs> नहीं मैं तो लूँगा। अरे पता है यार, तू भी ना, कहकर वो जाने लगा। और सुन एक बात और बोल, ऐसा मत सोचना कि प्रोफेसर ब्राउन मुझे पसंद नहीं है। अच्छा आदमी है, मजाकिया आदमी है, ड्रामा खुद पढ़ाता है लिटरेचर के, मुझे गलत मत समझना। अरे नहीं यार, चल चलता हूँ, कहकर सेक्रेटरी अंधेरे में गायब हो गया। सेक्रेटरी आदमी तो अच्छा है, लेकिन उधारखोर है, शौक बड़े हैं इसके। इसके बाद चंद्रन भी अंधेरी गली में अपने घर को लौटने लगा। इसके आगे की कहानी नेक्स्ट वीडियो में।